Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज से हम एक नई सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं जिसमें कि अगर आप फ्रेशर हैं या एक लंबे career break के बाद अपने कॉर्पोरेट करियर को रिवाइव करना चाहते हैं तो उसमें काफी सारी जॉब्स आपके लिए हो सकती हैं, जिसमें से कि एक है Amazon Seller Support Executive. तो अगर आप इस जॉब में इंटरेस्टेड हैं तो इसके बारे में हम आज के वीडियो में डिस्कशन करेंगे और इसके लिए हमने एक गेस्ट को भी इनवाइट किया है जिन्होंने अपने लॉन्ग career break के बाद इस जॉब के साथ अपने कॉर्पोरेट करियर को रीस्टार्ट किया है। अब ऑलरेडी वो एक सीनियर लेवल पे Amazon में काम कर रही हैं। इसके अलावा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर आप इस जॉब को पाना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करना चाहिए ताकि आपकी जो आपके जो चांसेस हैं इस जॉब को लेने के वो बढ़ जाएं। इसके अलावा हम Compensation और Key Skills के बारे में भी बात करेंगे, साथ साथ में आगे आपके लिए ग्रोथ पर्सपेक्टिव क्या होंगे उसको भी डिस्कस करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले आज हम अपने गेस्ट को welcome करेंगे। Thanks ma'am for joining us today. और आज हमारे व्यूअर्स को आप uh, थोड़ा सा बताएं इस जॉब के बारे में। तो सबसे पहले आप अगर अपने Introduction से स्टार्ट करें तो that would be great.
Thank you for inviting me sir. मैं आप थोड़ा सा अपने बारे में पहले बता देती हूँ। मैं Amazon Seller Support में अभी काम करती हूँ। मैंने अपने करियर में 10 साल की ब्रेक ली है, जिसके बाद मुझे लग रहा था कि जॉब रेगुलर कॉर्पोरेट जॉब मिलना बहुत ही मुश्किल लग रहा था। मैंने काफ़ी जगह जॉब ढूंढने की कोशिश करी, काफ़ी फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स किए, लेकिन रेगुलर जॉब मुझे नहीं मिलती थी। फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स में प्रॉब्लम होती थी कि वो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब्स होती हैं, उसमें कभी भी आपको जॉब छोड़ने के लिए बोल दिया जाता है। जैसे कि आज मेल आई और उन्होंने लिखा कि भाई कल से आपका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म किया जा रहा है, तो उसके बाद आप सडनली जॉबलेस हो जाते हो। इसलिए मैं उसको फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स को छोड़ के एक कॉर्पोरेट जॉब लेना चाह रही थी, जो कि मुझे अपॉर्चुनिटी मिली Amazon के साथ। तो मैं उसके बारे में आपको बताना चाहूँगी कि किस तरीके से मैंने वो जॉब ली। मैं एक्चुअली एक एचआर बैकग्राउंड को बिलोंग करती हूँ। मैंने 2004-5 में अपना करियर स्टार्ट किया था, कुछ साल जॉब करी, उसके बाद फैमिली ऑब्लिगेशंस की वजह से मैंने जॉब छोड़ी। जॉब छोड़ तो दी, लेकिन उसके बाद कोशिश करी कि भाई घर से कुछ मैं कर पाऊँ, घर से कोई मुझे अपॉर्चुनिटी मिल जाए। बहुत ढूंढा, शुरू शुरू में तो कुछ भी नहीं मिला, तीन चार साल तो बिल्कुल कुछ भी नहीं मिला। बाद में कुछ लायन ब्रिज और एपन के साथ कुछ कुछ प्रोजेक्ट्स मिले, लेकिन उसका कंपैरिजन रेगुलर जॉब के साथ आप बिल्कुल नहीं कर सकते। एक तो Compensation कम होता है, दूसरा कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड है।
तो मतलब सेटिस्फैक्शन नहीं थी। लेकिन जब कोविड आया तो फिर आप, हम सबको पता है कि काफ़ी कंपनीज ने work from home job opportunities निकाली, तो तब मुझे Amazon की अपॉर्चुनिटी मिली और मैंने Amazon की जॉब तब शुरू करी।
Thank you ma'am, that's wonderful. और अब अगर आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएंगे कि अगर वो भी इस जॉब में इंटरेस्टेड हैं तो इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं, कैसे उनके चांसेस बढ़ सकते हैं इस जॉब को ग्रैब करने के। इसके अलावा आपके जो Introduction से लग रहा है कि आप इसको Work From Home कर रही हैं, तो क्या ये 100% Work From Home है या Office जाना पड़ेगा या हाइब्रिड मॉडल है, तो इसके बारे में भी अगर आप व्यूअर्स को बताएंगे तो बहुत हेल्पफुल होगा।
जी सर, ये Work From Home job भी है और आप Office से भी काम कर सकते हैं। और इसको आप किस तरीके से अप्लाई करें, इसमें देखिए आप अगर किसी जॉब पोर्टल पे जाएंगे, जैसे नौकरी हो गया, मॉन्स्टर हो गया, वहां पे आपको Amazon की सेलर सपोर्ट एसोसिएट की जॉब्स मिल जाएंगी। अगर आप सर्च करेंगे Amazon Seller Support associate तो आपको वहां पे जॉब्स मिलेंगी। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहा है, मैंने वहां से काफ़ी बार अप्लाई किया तो मुझे कभी भी कॉल नहीं आया। तो मेरा एक्सपीरियंस ऐसा है कि Amazon की जो खुद की वेबसाइट है, जिसका है जिसका है जिसका नाम है Amazon dot jobs, अगर हम वहां पे जाते हैं और वहां पे सर्च करते हैं सेलर सपोर्ट एसोसिएट और वहां से हम अप्लाई करें तो हमें बहुत जल्दी वहां से कॉल आती है और बेसिकली आपका जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाता है, क्योंकि आपकी एप्लीकेशन डायरेक्ट Amazon के पास जाती है और उनका एक फॉर्मेट होता है जो भरना होता है हमें। तो बहुत ही सॉर्टेड सा फॉर्मेट है, बहुत ईजी है, जिसको आप आसानी से भर सकते हैं। उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। उसकी और भी जॉब्स काफ़ी सारी Amazon पे हैं और सेलर सपोर्ट एसोसिएट जो जॉब जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं, अगर आप स्पेसिफिकली यही ढूंढना चाहते हैं तो आप Amazon dot jobs पे जाएं और सर्च करें सेलर सपोर्ट एसोसिएट, तो आपको वहां पे दिखेगा कि क्या कौन कौन से सिटी में ये अपॉर्चुनिटी है, तो आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं।
Thank you ma'am, that's amazing. तो अगर हम आगे बढ़ें और अब ये बात करें कि भाई इस जॉब को पाने के लिए आपके पास क्या Key Skills होनी चाहिए, और साथ-साथ में अगर आप क्विकली ये बता सकें कि भाई इंटरव्यू कितना लंबा प्रोसेस होता है, कितने राउंड्स होते हैं। मे बी हम अगर व्यूअर्स चाहेंगे तो हम एक सेपरेट वीडियो लेकर के आ सकते हैं कि जिसमें स्पेसिफिकली आप क्वेश्चन एंड आंसर जो कि नॉर्मली पूछे जाते हैं उसको कवर करें। बट अगर आप हाई लेवल पे ये बताएंगे कि भाई इंटरव्यू प्रोसेस कितना लंबा होता है और क्या स्किल्स रिक्वायर्ड होती है, और साथ-साथ में अगर आप Compensation के बारे में बता सके, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है, इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कोई भी डिसीजन लेने के लिए कि किस टाइप के बेनिफिट्स वगैरह Amazon देता है।
जी सर, तो Key Skills के बारे में अगर हम बात करें तो जो बेसिक स्किल हम सबके पास है वो है कि हम इंग्लिश बोल सकते हैं। तो अगर आप इंग्लिश बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं अच्छे से, आपको सेंटेंस फॉर्मेशन आपकी अच्छी है, मतलब आप कुछ भी अगर आप जैसे समझिए कि सेलर सपोर्ट एसोसिएट आप हैं, आप बेसिकली ये कस्टमर सर्विस जैसी जॉब हो गई, लेकिन आप बायर जो है, जो Amazon से सामान खरीद रहा है, आप उसके कस्टमर सर्विस ना होके आप जो सेलर है जो सामान बेच रहा है उसके कस्टमर सर्विस हो। तो एक्चुअली हैं हम कस्टमर सर्विस सपोर्ट ही, लेकिन सेलर के, इसलिए हमें सेलर सपोर्ट बोला जाता है। तो और जैसे Amazon हम जानते हैं पूरी दुनिया में है, तो Amazon नॉर्थ अमेरिका में भी है, जैसे अमेरिका में है, कनाडा में है, वहाँ पे है, यूरोप में है। आप यूरोप में क्या क्या आता है, यूके आता है, स्पेन आ जाएगा, इटली आ जाएगा, फ्रांस आ जाएगा, जर्मनी आ जाएगा, नीदरलैंड्स आ जाएगा, पोलैंड आ जाएगा, बेल्जियम आ जाएगा। तो बहुत सारे यूरोप के लोकेशंस हो जाते हैं। फिर एक हमारा इंडिया का है, फिर चाइना का भी है। तो जितनी ज़्यादा आपको जो जो लैंग्वेजेस अगर आती हैं, अगर कोई भी इसमें से आप लैंग्वेज कवर कर सकते हो, जैसे कि जिसमें से कि इंग्लिश सबसे बड़ी है, इंग्लिश अगर आपको आती है तो आप Amazon इंडिया लोकेशन के लिए काम कर सकते हैं, आप नॉर्थ अमेरिका लोकेशन के लिए काम कर सकते हैं और आप यूरोप लोकेशन के लिए भी काम कर सकते हैं। अगर आपको चाइनीज आती है तो आप Amazon चाइना के लिए काम कर सकते हैं। तो मुझे सिर्फ इंग्लिश आती है, सिर्फ Hindi आती है, लेकिन मैं जो Office में यूज़ करती हूँ वो है सिर्फ इंग्लिश, क्योंकि मैं काम करती हूँ नॉर्थ अमेरिका के लिए और मैं काम करती हूँ यूरोप के लिए। तो हमारी जो सबसे बेसिक स्किल जो हमको चाहिए वो है अच्छी इंग्लिश, मतलब बेसिक इंग्लिश। इतना नहीं जैसे शशि थरूर वाली आपको ज़बरदस्त इंग्लिश की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इतना कि हम आपस में बात कर सकते हैं जैसे बिना घबराए, बिना ग्रामेटिकल एरर्स के, वैसा ही हम लिख पाएँ फटाफट, हम बोल पाएँ, हम बात कर पाएँ, तो उतना हमें इंग्लिश आनी चाहिए। और अगर हम Compensation की बात करें तो Compensation इसमें स्टार्टिंग होता है थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड से थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक। और मतलब आप लगभग अप्रोक्सीमेटली मान के चल सकते हैं कि आपको थर्टी थाउजेंड इन हैंड आ जाता है पर मंथ, ठीक है। और इसके अलावा आपको इंटरनेट रीइंबर्समेंट मिलता है। मैं आपको बात बता रही हूँ Work From Home वाले की। Work From Home में ये Compensation होता है। अगर आप Office से काम करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि उसमें आपका ट्रैवल भी इंक्लूड होता है, तो आपको ट्रैवल के पैसे भी थोड़े से मिलते हैं। जैसे I think around four five thousand आपको पर मंथ एक्स्ट्रा मिलता है ट्रैवल का। लेकिन Work From Home में वो अमाउंट नहीं मिलता है। लेकिन Work From Home में हमें क्या मिलता है, हमें इंटरनेट रीइंबर्समेंट मिलता है ट्वेल्व फिफ्टी के अराउंड पर मंथ, और हमें फूड कूपन्स मिलते हैं जो कि होते हैं 1100 के करीब। तो ये तो हमारे बेनिफिट्स, मॉनेटरी बेनिफिट्स हो गए पर मंथ अगर आप अपना बेसिक जॉब करते हो विच इज नाइन आवर्स, ठीक है, फाइव डेज अ वीक। लेकिन इसके अलावा जो एक बहुत बड़ा फायदा है यहाँ पे Amazon में काम करने का सेलर सपोर्ट में, वो है ओवर टाइम अपॉर्चुनिटी। अगर आप ओवर टाइम कर सकते हो तो Amazon में बहुत ज़्यादा ऐसी अपॉर्चुनिटीज होती हैं जहाँ पे हमें बोला जाता है कि आपको करना है तो आप अप्लाई करो और करो, फोर्स नहीं है, लेकिन अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो। और फायदा क्या है ओवर टाइम का कि ओवर टाइम की salary is double of your normal salary, which means actually आपका Compensation है thirty thousand in hand per month. But अगर आप पूरे महीने ओवर टाइम कर लेते हो, विच मीन्स आप नौ घंटे की जगह आप मान लो दो घंटे एक्स्ट्रा काम कर लिया आपने एवरी डे, तो आपने नौ घंटे की जगह ग्यारह घंटे काम कर लिया, और आपकी मान लो सैटरडे संडे छुट्टी है तो आपने दो छुट्टी में से एक छुट्टी पे काम किया, तो आपको आप लिटरली डबल सैलरी उठा सकते हो। तो थर्टी थाउजेंड आपकी इन हैंड थी, लेकिन आपको मंथ एंड पे जो आपके हाथ में आएगा वो होगा सिक्सटी थाउजेंड इन हैंड। तो आप सोच के देखिए, अगर आपकी फर्स्ट जॉब है और आप सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ कमाने की अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है आपकी फर्स्ट जॉब में, बेसिक इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ, तो कितना अच्छा ऑप्शन है ये आपके पास।
दैट्स ग्रेट मैम. तो अब अगर हम बात करें कि भाई इस जॉब का स्ट्रेस लेवल क्या होता है, कि अगर आप नॉर्मली जैसे आपका डे स्टार्ट होता है तो most of the time stressful होती है या बहुत ही चिल जॉब है, या इसमें क्या चैलेंजेस हैं, क्या आप इसमें बोल सकते हैं कि जो लोगों को रेडी होना चाहिए अगर वो इस जॉब में इंटरेस्टेड हैं। इसके अलावा अगर आप इस जॉब को लेते हैं तो आपके पास करियर को ग्रो करने का क्या पोटेंशियल है, तो इसके बारे में अगर आप थोड़ी रोशनी डालेंगे तो बहुत हेल्पफुल होगा।
जी सर, तो फिर अ, मैं स्ट्रेस लेवल के बारे में आपको बताती हूँ कि जॉब में जब आप ज्वाइन कर लेते हो तो आपकी पहले तो ट्रेनिंग होती है। आपको बहुत अच्छे से अराउंड टू थ्री मंथ्स की ट्रेनिंग दी जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है अगर आप as compare to other similar jobs अगर आप देखेंगे तो दो तीन महीने की कॉन्टिन्यूस ट्रेनिंग आपको कहीं नहीं मिलती, लेकिन यहाँ पर आपको दो तीन महीने की कॉन्टिन्यूस ट्रेनिंग मिलती है। उसके बाद आप फ्लोर पे जाते हैं और जब आप फ्लोर पे जाते हैं तो एक तो आपका ईमेल कांटेक्ट होगा, आपको सेलर्स की जैसे ईमेल आएगी आप उस पर जवाब देंगे, ठीक है, जो भी आपकी लैंग्वेज एक्सपर्टीज है उसमें। तो दूसरा है कि या तो आप चैट पे उनसे बात करेंगे या आप कॉल पे उनसे बात करेंगे, उनका डायरेक्ट कॉल आ जाएगा या तो उनका चैट मैसेज आ जाएगा और आप चैट पे उनको जवाब देंगे। तो ये तीन मोड्स हैं, तीन में से दो हमें किस हर हर इंसान को दो तो करने ही होते हैं, या एक तो ईमेल हर एक के पास रहेगा ही, दूसरा या तो आप चैट हैंडल करेंगे या तो आप कॉल्स हैंडल करेंगे, depending on how what are you selected for.
तो उसमें क्या है कि जॉब्स में आपको हमें हमेशा शिफ्ट्स रहेंगी। हर तीन महीने पे शिफ्ट्स रोटेशनल होती हैं। हमको पूरी नाइट शिफ्ट भी मिल सकती है, जैसे रात को दस बजे से सुबह नौ बजे, या दिन में भी रोटेशनल हो सकती है, जैसे आप दिन में बारह सुबह सात बजे की आपको मिल जाए, सात से चार, दोपहर बारह बजे से रात के नौ वो मिल सकती है। आपको शाम को चार बजे से रात के एक बजे वो भी मिल सकती है। तो बड़ी अलग अलग शिफ्ट्स हैं और आपको कोई भी शिफ्ट मिल सकती है और जो हमें मिलेगी हमें वो करनी होगी और उस हिसाब से हमें अपना रूटीन सेट करना होगा। और हफ्ते में आपको दो वीक ऑफ मिलेंगे, जो कि ज़रूरी नहीं है कि सैटरडे संडे ही होंगे। ऐसा भी हो सकता है कि मंडे ट्यूसडे मिल जाए, हो सकता है ट्यूसडे वेंसडे मिल जाए, लेकिन जो जो भी दो छुट्टी होगी वो साथ में होगी। तो ये आपका मतलब इस तरह से आपको अपना वीक मैनेज करना है। और
और मैम ये शिफ्ट अगर कोई भी मिलती है तो उसमें सैलरी सेम रहती है या कुछ एडिशनल बेनिफिट्स होते हैं?
हाँ जी सर, ये बड़ा अच्छा आपने पूछा क्वेश्चन। जैसे तो अगर हमारी डे शिफ्ट होती है, जैसे कि सात बजे से चार बजे, ये तो प्रॉपर डे शिफ्ट हो गई। तो इसमें हमारी जो सैलरी मैंने आपको बताई कि अप्रॉक्सीमेटली थर्टी थाउजेंड इन हैंड है, plus internet reimbursement plus food coupon वो रहेगा। लेकिन अगर मान लो हमें आफ्टरनून शिफ्ट मिल जाती है तो हमें हमारा थोड़ा सा Compensation बढ़ जाता है, हमें आफ्टरनून का कुछ अलाउंस मिलता है। और अगर हमारा नाइट शिफ्ट है तो हमारा अप्रॉक्सीमेटली फोर फाइव थाउजेंड कह सकते हैं कि बढ़ जाता है और नाइट अलाउंस हमें मिलता है। तो अगर आप नाइट शिफ्ट कर रहे हैं और कोई डे शिफ्ट कर रहा है तो आपको बुरा फील नहीं होगा, क्योंकि आप उससे ज़्यादा पैसे भी ले रहे हैं, आपको पैसे भी ज़्यादा मिल रहे हैं। तो ये एक बहुत अच्छी बात है शिफ्ट्स की, है ना। दूसरा आपने पूछा था करियर ग्रोथ के बारे में, तो सर करियर ग्रोथ यहाँ पे अ, अच्छा है। हम सब जानते हैं कि Amazon एक बहुत अच्छी ग्रोइंग कंपनी है। मैंने ज्वाइन किया था as a seller support associate. मैंने approximately one and half years, around one one year and eight months के करीब, नाइन मंथ्स के करीब एज अ एसोसिएट जॉब काम किया। उसके बाद मैंने इंटरव्यू दिया एसोसिएट एडवाइज़र के लिए और फिर मैं एसोसिएट एडवाइज़र बन गई। तो आप ये देखिए कि वन ईयर नाइन मंथ्स के अंदर मेरा प्रमोशन भी हो गया। तो जब मैंने ज्वाइन किया था तो मैं लेवल थ्री पे थी, अब मैं लेवल फोर पे आ गई हूँ। अब मेरा काम क्या है कि मैं जो नए एसोसिएट्स जो हायर होते हैं, अगर उनको उनके काम में कुछ प्रॉब्लम आती है तो वो हमसे क्वेश्चंस पूछते हैं और हम उनको हेल्प करते हैं। तो करियर ग्रोथ यहाँ पे मैं कहूँगी कि काफ़ी अच्छी है। अगर आप एक as a fresher direct college के बाद यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं तो आपका डिसीजन काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। और ऐसा नहीं है कि जैसे मैंने जैसे आपने सेलर सपोर्ट एसोसिएट अगर मान लिया आपने ज्वाइन किया, लेकिन आपको लग रहा है कि मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है ये वाला रोल, तो आपको Amazon में बहुत सारे और रोल्स भी मिल सकते हैं जहाँ पे कि आप इंटरनल मूवमेंट ले सकते हो, सेम लेवल पर ही ले सकते हो। अगर आप ज़्यादा वेट नहीं करना चाहते, आप चाहते नहीं हो कि मैं अपने प्रमोशन तक का इंतज़ार करूँ, तो आप इंटरनली पहले भी मूवमेंट ले सकते हो। बहुत बड़ी कंपनी है, यही फायदा हो बड़ी कंपनी में काम करने का, यही फायदे होते हैं कि आप इंटरनल मूवमेंट ले सकते हो जब चाहें।
Thank you so much ma'am, thanks for joining us today और आपने बहुत ही वैल्यूएबल पॉइंट्स शेयर किए, मुझे लगता है कि हमारे व्यूअर्स को काफ़ी पसंद आएंगे। इसके बाद अगर रिस्पांस अच्छा मिलता है तो हम और भी जॉब्स के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ साथ में ये भी बात कर सकते हैं कि भाई जो Amazon के इंटरव्यू और इंटरव्यू के लिए क्वेश्चन आंसर्स होते हैं उसके लिए कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, या फर्दर जैसे आपने ज्वाइन कर ली है जॉब, आगे क्या आपके पास अपॉर्चुनिटी है, क्या आपके पास लीडरशिप स्किल होनी चाहिए कि अगर आप बहुत ही ज़्यादा ग्रो करना चाहते हैं या आप सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट की तरह भी अपने करियर को ग्रो कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी हम बात कर सकते हैं बेस्ड ऑन कि हमें कैसा रिस्पॉन्स मिलता है। Thanks so much again ma'am and see you soon.
Thank you sir, thank you for inviting me, thank you.